आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहे हैं कोलेस्ट्रम यानी कि तेली यानी कि खीस की बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई, जो कि बहुत ही टेस्टी होती है, बहुत ही हेल्दी होती है। इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन और कैल्शियम होता है, जो बच्चों की हड्डियों को, बड़ों की हड्डियों को बहुत ही मजबूत रखता है। तो आइए फ्रेंड्स देख लेते हैं। स्वागत है आपका मेरे चटपटा किचन में। ये हमने जो जब गाय बच्चा दी थी तो उसके दूसरे दिन का दूध है। गाय का जो जब बच्चा देती है तो पहले दिन का पीला गाढ़ा दूध की जो है मिठाई बनाते हैं हम, तो बहुत ही हेल्दी होती है। तो अभी हमने वो पहले दिन वाला दूध नहीं लिया है, ये दूसरे दिन वाला एक लीटर हमने दूध लिया है। इसमें एक चम्मच हमने इलायची पाउडर डाल दिया है, एक बूंद हमने डाला था केवड़ा एसेंस। अब इसको हम बढ़िया से मिला देंगे। इसके बाद जब पहले दिन का जो हमारी खीस यानी कि तेली जो है पीला गाढ़ा दूध, उसको मिलाएंगे। अभी मिला देते हैं हम, स्वाद के अनुसार हम मिलाते हैं शुगर पाउडर यानी कि चीनी पाउडर। याद रखिए कि इसमें चीनी पाउडर ही हमें मिलाना है। ये हमारी दो बड़े चम्मच हो गई है सौंठ यानी कि जो अदरक सूखी वाली अदरक होती है उसको कूट करके छान के पीस के हम लोग रख लेते हैं इसी तरह। तो ये हमारा वही पाउडर है। आप चाहें तो पिसी पिसाई जिंजर पाउडर मार्केट से भी मंगवा सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं ताकि ये बढ़िया से एकसार हो जाए पाउडर पूरा। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अनुसार ही मिलाइएगा, जैसे आप मीठा पसंद करते हैं कम या ज़्यादा उसी हिसाब से मिलाइएगा। तो ये बढ़िया से मिक्स हो जाएगी। इसके बाद हम पहले दिन वाली तेली इसमें डालेंगे, यानी कि पहले दिन वाली कोलेस्ट्रम हम इसमें डालेंगे। तो देखिए कितना बढ़िया पीला गाढ़ा दूध है, आप देख सकते हैं। ये सबसे फर्स्ट टाइम वाली तेली है, फर्स्ट टाइम वाला दूध है हमारा। ये फ्रेंड्स बहुत ही पौष्टिक होता है, बहुत ही ज़्यादा आँखों का, आँखों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, हड्डियों को मजबूत करता है और इसकी मिठाई तो बहुत ही टेस्टी बनती है। एक बार आप ज़रूर बनाइए। ये मैंने जो है एक कप है, मैं धीरे धीरे करके मैं इसको डालती जाऊंगी, मिलाती जाऊंगी इसको इसी तरह से। तो एक हम इसमें एक कप हम इसमें डालते हैं पीला वाला जो पहले दिन का दूध है, और जो मैंने ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है ये दूसरे दिन का दूध था, एक लीटर मैंने इसको लिया था, एक कप मैंने पहले दिन वाला क्वांटिटी आप ऐसे ही रखिएगा। और जो मैंने इंग्रेडिएंट्स मिलाए हैं इसमें इलायची पाउडर, केवड़ा एसेंस और सौंठ पाउडर, ये सभी आप डाल दीजिएगा। तो एक प्लेट हम ले लेते हैं, उसमें घी लगा लेते हैं, चारों तरफ फैला लेते हैं बढ़िया से। और जो दूध हमने मिक्स करके रखा था तो ये मिक्सचर पूरा हम इसमें थाली में डाल देते हैं। जितना आ पाएगा उतना ही हम डालेंगे, बाकी दूसरी थाली में हम डालेंगे। तो थोड़ा सा मेरा और बच गया है दूसरे बाउल में, उसको मैं बाद में बनाऊंगी।
तो ये मैंने एक गिलास कढ़ाई में पानी डाल दिया है और इसको मैं ढक कर के गर्म होने देती हूँ। इसको जैसे ही इसमें बबल्स आने लगेंगे, हम इसमें जाली रख करके जो प्लेट हमने दूध की भरी हुई है वो उसमें रख देंगे और धीमी आंच में हम इनको पकाएंगे जमने तक। तो ये पानी हमारा आप देख सकते हैं बबल्स बन रहे हैं, जिसमें मैंने जाली रख दिया। अगर आपके पास जाली नहीं है तो कोई छोटी कटोरी रख सकते हैं, कटोरी ज़्यादा ऊंची नहीं होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स बहुत आराम से प्लेट को हमें रखना है क्योंकि कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम लिड लगा देते हैं और इसको हम तब तक पकाएंगे जब तक ये 80 परसेंट जम नहीं जाती है। तो जैसे ही अस्सी परसेंट जम जाती है वैसे ही हम इसकी लिड खोल करके इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो ये मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स और इसी में मैंने ड्राई फ्रूट्स मिला लिया था कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ, उनको भी हम डाल देंगे। इससे हमारा बहुत बढ़िया खुशबू आती है और गार्निशिंग तो बढ़िया सी हो ही जाती है, आप दे, देख ही रहे हैं। तो अब हम जो है ड्राई फ्रूट लगा दिए। इसको हम कड़छी की मदद से हम इसको प्रेस करेंगे थोड़ा सा, ताकि ड्राई फ्रूट्स इसमें थोड़ा सा अंदर चले जाएं, थोड़ा सा मतलब चिपक जाएं इसमें। तो इसके बाद हम जो है दस मिनट लिड लगाने के बाद दस मिनट और पकाएंगे, या यूँ कहिए कि पाँच मिनट और पकाएंगे। एट्टी परसेंट तो ये जम ही गई है, थोड़ा और रह गई है, तो हम इसको थोड़ा सा और पका लेंगे। तो ये मैंने ड्राई फ्रूट सारे प्रेस कर दिए हैं। अब मैं लिड लगा देती हूँ इसमें। तो अब इसको हम पाँच मिनट और पकाएंगे तो ये कम्प्लीटली जो है जम जाएगी। इसके बाद हम निकाल लेंगे और जो हमारा मिक्सचर बचा हुआ है थोड़ा सा उसको हम दूसरी प्लेट में इसी तरह इसी प्रोसेस से हम जमा देंगे। तो देख सकते हैं आप प्लेट मेरी टेढ़ी हो गई है, लेकिन फिर भी ये जो मिक्सचर था हमारा वो नहीं गिर रहा। इसका मतलब ये हंड्रेड परसेंट जम चुकी है। तो अब हम जो दूसरा थोड़ा सा मिक्सचर बच गया था हमारा तो उसको भी हम इस प्लेट में डाल देते हैं। मैंने घी लगा के रख लिया था पहले से, तो लिड लगा देते हैं और उतने ही टाइम तक हम इसको भी पकाएंगे। तो इसमें मैंने पहले से ड्राई फ्रूट डाल दिए थे कुछ, और कुछ अब मैं बाद में डाल रही हूँ। उसी तरह से इसको भी प्रेस कर देना है। तो देख लीजिए कितनी बढ़िया मेरी, कितना टेस्टी दिखने वाली मिठाई बन करके तैयार हो गई है। कितना बढ़िया लुक है इसका और बहुत ही ज़्यादा ये पौष्टिक होती है। बच्चों को खिलाइए, बड़ों को खिलाइए, बढ़ती उम्र के बच्चों के लिए तो बहुत ही हेल्पफुल होती है ये। हड्डियों को मजबूत करती है, प्रोटीन भी इसमें भरपूर मात्रा में होता है जो बढ़ते बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। तो मैं अब ये एक पीस मैं आपको निकाल करके दिखा रही हूँ कितना बढ़िया शेप में, कितनी बढ़िया जमी हुई है।
तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया, कितनी टेस्टी भी दिख रही है, लुक इसका कितना बढ़िया है। एक बार आप मेरे कहने पर इसको ट्राई करिएगा, यकीन मानिए बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी और पौष्टिक तो बहुत ही होती है, आप लोग तो जानते ही होंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों में शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, bye bye.